इस chocolate की डिटेल जानकारी इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। इस chocolate को मैंने कस्टमर को देने के लिए बनाया था। कितना ये वेट हुआ था, किस मोल्ड में यूज करेंगे तो कितने ग्राम का chocolate बनेगा, सारी जानकारी इस वीडियो में है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Shweta, welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. Chocolate की क्वालिटी, टेस्ट और price जो है उसके अंदर यूज किए हुए प्रोडक्ट के ऊपर है। आज मैं यूज करने वाली हूँ वैन हंटन का dark chocolate, जो कि है कवर्चर chocolate. इसके अंदर फिलिंग के लिए मैं यूज करने वाली हूँ टू एम का वाइट कंपाउंड। इस मोल्ड को यूज करने वाली हूँ। इसे अच्छी तरीके से धो लिया था मैंने और इसे ड्राई भी कर लिया है। ड्राई करने के बाद मैं यहाँ पे डिज़ाइन देने के लिए वाइट कंपाउंड का यूज़ कर रही हूँ, जिसे मैंने मेल्ट कर लिया है। मेल्ट करने के बाद इस तरीके से लाइनिंग देना है। इसमें मैं थोड़ा सा पिंक कलर भी ऐड करने वाली हूँ, क्योंकि ये डार्क ही रहेगा, लेकिन अगर डिज़ाइन थोड़ा सा लाइट कलर से देंगे तो इसकी खूबसूरती बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। तो यहाँ पे मैंने वाइट भी कंपाउंड लगा दिया है, साथ ही पिंक कलर भी यूज़ किया है। अब मैं यहाँ पे chocolate ले रही हूँ, dark chocolate जो कि है वैन हंटन का, और इसको मैं कितना यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं 250 ग्राम मैंने ये chocolate यूज किया है वैन हंटन का, और यहाँ पे मैं 90 ग्राम करीब यूज कर रही हूँ मिल्क कंपाउंड, जो कि है आपका मोर्डे कंपनी का। दोनों को एक साथ बारीक कट कर लेना है। बारीक कट करने के बाद इसको मैं मेल्ट करूँगी, लेकिन मैं 75% chocolate को एक साथ मेल्ट करूँगी और 25% chocolate को मैं बाद में इसमें मिक्स करते हुए मेल्ट करूँगी। यानी कि इसे टेम्पर्ड करना है। कैसे टेम्पर करते हैं, bonbon chocolate कैसे बनाते हैं, इस कंपाउंड से इस तरीके का chocolate मैंने पहले भी बनाया है। आप चाहें तो मेरे चैनल पे वीडियो देख सकते हैं। अगर chocolate बनाकर सेल करना है तो आप इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा, मैंने क्या-क्या कितना लिया है। ये मेरा पूरा साढ़े सात सौ ग्राम chocolate के करीब तैयार हुआ था। अगर आपको इस तरीके से बल्क में chocolate बनाना हो तो आप कितना प्रोडक्ट यूज़ करेंगे, कि कैसे बनाएंगे, ये सारी जानकारी इस वीडियो में मैंने दी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 75% chocolate को मैंने इस तरीके से मेल्ट किया है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी। इसके बाद इसमें बाकी बचे हुए chocolate को डालकर फिर से मिक्स करूँगी। अगर आपको लग रहा है कि chocolate अच्छी तरीके से मेल्ट नहीं हुआ है तो आप बस 10 सेकेंड के लिए इसे गर्म करेंगे और उसके बाद इसे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। मोर्डे का मिल्क कंपाउंड आपको थोड़ा सा मिक्स होने में टाइम लेगा, लेकिन अगर इस कवर्चर chocolate को मेल्ट करना है तो ये बहुत ही आसानी से मेल्ट भी हो जाएगा और देख सकते हैं कितना shiny chocolate तैयार हुआ है हमारा। तो अब इसे रखते हैं साइड में, क्योंकि अब लाएँगे मोल्ड जिसको मैंने अभी फ्रिज में रखा था सेट होने के लिए, और इसमें इस तरीके से मैं फिल कर दूँगी। आप अगर bonbon chocolate की रेसिपी देख चुके हैं मेरी तो आप समझ जाएँगे कि मैं क्या करने वाली हूँ। इसमें अच्छी तरीके से फिल करने के बाद इसकी सारे एक्स्ट्रा chocolate को मैं इस बाउल में ही निकालूँगी, क्योंकि मुझे एक लेयर चाहिए, बहुत मोटा लेयर नहीं चाहिए, बस एक लेयर चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि चारों तरफ मैं chocolate को अच्छी तरीके से कॉर्नर पे भी फैला रही हूँ ताकि हमें निकालते समय आसानी हो, chocolate टूटे नहीं बिल्कुल। इस तरीके से टैप ज़रूर कर लेना है, नहीं तो इसमें बबल होते हैं और बाद में वो होल के रूप में दिखने लगेंगे। तो आपको टैप करने के बाद इस तरीके से chocolate निकाल देना है। chocolate काफ़ी ज़्यादा बनाना था इसलिए मैंने इस मोल्ड का भी यूज़ किया और सोचा कुछ डिज़ाइन अलग दे दे। तो इसमें मैंने थोड़ा सा कलर मिक्स किया था वाइट कंपाउंड में और इस तरीके से ब्रश की सहायता से लगा दे रहे हैं और इसके ऊपर भी एक कोट इस तरीके से कर लेना है, या तो आप इसमें पूरा chocolate डालकर पूरा टैप करने के बाद निकाल सकते हैं, या फिर आप इस तरीके से स्पून की सहायता से इसको कवर कर सकते हैं। ये देखिए chocolate को अच्छी तरीके से टैप कर लेंगे। यहाँ मैंने गर्म कढ़ाई में थोड़ा सा बटर डाला था जो कि सॉल्टेड बटर था। उसमें मैंने पतली वाली महीन जो बारीक सेवई आती है उसे मैंने थोड़ा सा रोस्ट किया था, थोड़ा सा गोल्डन हो गया। मैं यहाँ पे पिस्ता को भी रोस्ट कर रही हूँ थोड़ा सा, लेकिन इसे ड्राई रोस्ट करना है और इसको रोस्ट करने के बाद इसे भी निकाल देना है। मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे रोस्ट करना है। यहाँ पे पिस्ता मैंने डेढ़ सौ ग्राम लिया है, सेवई मैंने सौ ग्राम यूज़ किया था। और साथ ही अब इसको ठंडा होने के बाद बारीक पीस लेना है। बारीक पीसने के बाद इसमें ऐड करना है वाइट कंपाउंड, जो कि मैंने यहाँ पे लिया है 380 ग्राम के करीब, और इसे भी मैंने बारीक कट कर लिया था। बारीक पीसे हुए पिस्ते में मैं इसे ऐड कर लूँगी ताकि इसे भी मैं इसके साथ बारीक पीस लूँ। आप चाहे तो मेल्ट करके भी डाल सकते हैं। अगर आपको बहुत लंबे समय तक chocolate को रखना है तो वो किस तरीके से रखना है उसकी भी वीडियो मैंने शेयर की है, उसको आप चाहे तो बाहर भेज सकते हैं, सेल कर सकते हैं। अगर चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगी, उसको आप देखकर बना सकते हैं। chocolate और पिस्ते को मैंने बारीक पीस लिया है, अब इसे रख देंगे साइड में। यहाँ पे मैं ले रही हूँ Amul fresh cream. Amul fresh cream को कितना लेना है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं।
120 ग्राम के करीब मैंने यहाँ पे अमूल फ्रेश क्रीम लिया है। इसे थोड़ा सा गर्म कर लेना है। गर्म करने के बाद इसमें ऐड कर देना है पिस्ता और chocolate का पेस्ट। इसको मिक्स करने के बाद इसे रूम टेम्परेचर पे आने देना है। उसके बाद इसे क्लिंग रैप से आपको अच्छे तरीके से कवर करना है और फ्रिज में कम से कम अगर आप chocolate बना रहे हैं तो दो से तीन घंटे आपको इसे सेट होने के लिए छोड़ देना है। और अगर आप इसका गनाश तैयार कर रहे हैं, क्योंकि इस तरीके से प्रॉपर गनाश भी तैयार होता है, अगर आपको इसका गनाश तैयार करना है बिना सेवई को मिक्स किए हुए तो आपको इसको इसी तरीके से रात भर के लिए फ्रिज में सेट होने देना है और आपका ये पिस्ता का गनाश तैयार हो जाएगा। आप इसे केक की फिलिंग में डाल सकते हैं और पिस्ता केक बना सकते हैं। तो ये आपका गनाश का रूप ले सकता है अगर आप इसमें सेवई ऐड नहीं करेंगे तो। लेकिन मुझे यहाँ पे chocolate बनाना है। यहाँ हमारा गनाश तैयार हो चुका है। अब मैं इसे क्लिंग रैप से अच्छी तरीके से कवर कर लूँगी और फ्रिज में दो से तीन घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। उसके बाद मैं इसमें सेवई ऐड करने वाली हूँ। रूम टेम्परेचर पे आने के बाद मैंने इस तरीके से इसे ढककर फ्रिज में छोड़ दिया था दो घंटे के लिए सेट होने के लिए। लेकिन अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कितनी अच्छी तरीके से सेट हो चुका है और आप चाहे तो इसका गनाश इस रूप में यूज कर सकते हैं। ये देखिए, मैं आपको यहाँ पे रोजेट बनाकर दिखा रही हूँ कि ये कितना अच्छा सेट हो चुका है। इसको थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर यानी कि 10 मिनट बाहर छोड़ देंगे। उसके बाद इसमें सेवई को मिक्स कर लेंगे।
आप चाहे।
तो थोड़ा कम भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे 100 ग्राम सेवई का यूज़ किया था और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है, पूरी तरीके से ये मिक्स होना चाहिए। और मिक्स होने के बाद इसे मैं पाइपिंग बैग में डाल लूँगी। अगर आप चाहते हैं कि ये chocolate लंबे समय तक चले या फिर आप कहीं बाहर इस तरह के chocolate को भेजना चाहते हैं तो आप अमूल फ्रेश क्रीम का यूज़ नहीं करेंगे तो भी ये chocolate काफ़ी लंबे समय तक टिकेगा। इसमें सिर्फ आपको पिस्ता का जो पाउडर तैयार किया था वो यूज़ करना है, वाइट कंपाउंड यूज़ करना है और सेवई को यूज़ करना है, तो ये लंबे समय तक चलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा chocolate जो है मोल्ड में अच्छी तरीके से सेट हो चुका था और उसमें मैंने इस तरीके से इस फीलिंग को फिल कर दिया है। फिल करने के बाद आप इसे इस तरीके से सेट कर दें ताकि जो इसको आप कवर करेंगे तो वो एक बराबर अच्छी तरीके से होगा। तो इस तरीके से इसके ऊपर chocolate डालना है, पूरा कवर कर देना है और फ्रिज में इसे कम से कम दो से तीन घंटे तक सेट होने के लिए छोड़ देना है। कोई जल्दीबाजी नहीं, कोई हड़बड़ी नहीं करनी है आपको, क्योंकि इसको अनमोल्ड करेंगे तो काफ़ी अच्छी तरीके से अनमोल्ड होगा। मैंने यहाँ पे तीन घंटे के बाद इसे निकाला था, पूरी तरीके से chocolate सेट हो चुका है और निकालने में काफ़ी आसानी से ये निकल जा रहा है। लेकिन ये कवर्चर chocolate है तो आप इसे बाहर ज़्यादा देर तक नहीं रखेंगे।
आपको इसे निकालना है और सीधे इसे जो chocolate रैपर आते हैं उसमें आपको इसे रैप कर देना है ताकि ये जैसा है उसी तरीके का बना रहे। फिर उसके बाद आपको इसे फ्रिज में रख कर छोड़ना है, क्योंकि इसे आप इस गर्मी के मौसम में बाहर नहीं रख सकते हैं। लेकिन अगर मौसम थोड़ा ठीक हो जाता है, सेट हो जाता है, तो आप इसे बाहर भी सेल कर सकते हैं, बाहर भी भेज सकते हैं। यहाँ पे देखिए दूसरा भी मैंने chocolate निकाल लिया है। यहाँ पहले वाला डिज़ाइन आप देख सकते हैं, दूसरे वाले डिज़ाइन को और लास्ट में जो आ, मेरा जो पेस्ट बचा था तो उससे मैंने दो बड़ा बड़ा chocolate और भी बनाया था, तो वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगी। दोस्तों इसका वेट कितना हुआ था, दूसरे वाले डिज़ाइन का वेट कितना हुआ था, या सबसे लास्ट में जो मैंने बड़ा डिज़ाइन बनाया था उसका वेट क्या हुआ था, ये सारी चीज़ें मैं आपको अभी दिखाऊंगी। लेकिन उसके पहले इसे पहले रैप कर लेते हैं। ये देखिए कितना खूबसूरत प्यारा सा डिज़ाइन तैयार हुआ था। ये तीनों डिज़ाइन आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। यहाँ पे मैंने पूरी अच्छी तरीके से क्लिंग रैप से इसे रैप किया था और ये हमारा कुनाफा chocolate बनकर तैयार है। यहाँ पे छोटे वाले का 30 ग्राम वेट हो रहा है, उससे थोड़े से बड़े साइज़ का जो है उसका 50 ग्राम है और उस सबसे बड़े साइज़ का जो है वो 90 ग्राम के करीब है। और टोटल chocolate का वेट हुआ था 739 ग्राम। आपको यहाँ पे साइड में वेट दिख रहा होगा, मैंने टोटल भी आपको दिखा दिया है।